नमस्कार, NewsClick के इस डेली राउंड अप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं एक बार हेडलाइंस पर। बिहार चुनाव, कीमत बढ़ने से गरीब नाराज, भात दाल और चोखा मिलना भी हुआ मुहाल। नीतीश जनता से दूर हो चुके हैं, कहना है राजद के विधायक का। अदम 100 में से 70 नहीं 100 में से 90 आदमी हैं फिलहाल नाशाद। देश में पिछले 24 घंटों में पचपन हजार आठ सौ उनतालीस नए मामले, कुल मामलों की संख्या 77 लाख के पार। पटना से करीब 35 किलोमीटर और जहानाबाद जिले से मुश्किल से 15 किलोमीटर दूर स्थित मसौढ़ी 90 के दशक के उत्तरार्ध तक बिहार के कुख्यात हत्या वाले इलाकों का एक, एक केंद्रीय हिस्सा रहा था, जो निम्न जातियों से आने वाले और धुर धुर वामपंथी के नेतृत्व में लामबंद होने वाले गरीबों में सबसे गरीब लोगों और ताकतवर सवर्णों की निजी सेनाओं के बीच की हिंसक लड़ाई का गवाह रहा है। इस जगह को स्थानीय तौर पे तरेगना के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि यह नाम छठी शताब्दी के भारतीय खगोलशास्त्री गणितज्ञ आर्यभट्ट के साथ भी जुड़ा हुआ है। ऐसा माना जाता है कि आर्यभट्ट ने ही बताया था कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है और यह निष्कर्ष उन्होंने तरेगमा में बनी एक वेधशाला में प्रयोग करते हुए अपने लंबे समय के अनुसंधान के आधार पर निकाला था। ओबीसी की चंद्रवंशी जाति से ताल्लुक रखने वाले मुकुट बताते हैं कि जब बेरोजगारी अपने चरम पर है और सरकार कुशल और अकुशल कामगारों और यहाँ तक कि शिक्षित नौजवानों के लिए रोजगार का सृजन करने में असमर्थ है, तो ऐसे में जरूरी खाद्य पदार्थ गरीबों की पहुंच से बाहर नहीं होने चाहिए। ये हाल है इस जगह का। वे आगे कहते हैं, हम एनडीए का समर्थन नहीं करेंगे, क्योंकि अगर वे सत्ता में लौटते हैं तो आलू भी हमारे पहुंच से बाहर हो जाएगा। इस बार हम बदलाव के लिए मतदान करेंगे, यह बहुत जरूरी है। इसी गांव के रहने वाले लैलून प्रसाद का विचार भी कुछ-कुछ ऐसा ही है और वे कहते हैं कि अगर एनडीए सत्ता में वापस आएगा तो गरीबों को 100 रुपए में आलू और 200 रुपए प्रति किलोग्राम दाल खरीदने के लिए मजबूर होना पड़ेगा। ये उनके व्यक्तिगत विचार है। यही है हालात बिहार में इस समय चुनाव के दौरान, जो NewsClick के पत्रकार मोहम्मद इमरान ने अपने रिपोर्टाज के समय पाया। साथ ही साथ NewsClick ने बिहार के बेलागंज से 6 बार विधायक रह चुके राजद नेता सुरेंद्र यादव से बातचीत की। आइए सुनते हैं क्या कहना है उनका।
छह लगातार टर्म विधानसभा में, एक टर्म पार्लियामेंट में, क्या राज है? सातवां टर्म के लिए आप चुनाव में हैं फिर?
आप सीधे सीधे कुछ नहीं, हमको इसका जवाब मेरे पास नहीं है। आप सीधे सीधे मेरे घर पर चल जाइए, और घर पर जाइए और देखिए कि इसे मेरा परिवार जितना है जनानी या मेरा बेटा उटा या मेरा स्टाफ सब सेवा में लगल रहता है कि नहीं। चाहे वो जितना गंदा कपड़ा पहन के आवे, जितना उसका शरीर महके, जितना वो बीमार रहे, नेटा तो हम नहीं पोछी देंगे, नहला तो देवे करेंगे, भर पेट भोजन तो करा ही देंगे उसको। जितना हमको तनख्वाह मिलता है विधानसभा से, सारा तनख्वाह देते हैं शादी में, मरनी जीनी में, बीमारी में। एक को पैसा घरे हम नहीं रखते हैं। कुछ पैसा जो थोड़ा बहुत खर्चा है उसमें रखते हैं, बाकी सब हम देते हैं गरीब लोग के, क्योंकि उसी का वो पैसा है, वो जनता के गाड़ी कमाई है। वो हमको वोट दिया इसीलिए कि तुम कमाओ तो हमको भी थोड़ा खिलाओ, थोड़ा तुम कमाओ, थोड़ा हमको भी सेवा करने का मौका दो। हम उस सबके सेवा में रात दिन लगा रहते हैं।
छठ छठा टर्म आपने कंप्लीट किया, सातवें के लिए आप फाइट कर रहे हैं। मुद्दे क्या हैं, किन मुद्दों से के लिए चुनाव में आ रहे हैं आप?
देखिए, पॉलिटिकल भाषा नहीं बोलेंगे। लोग कहता है कि विश्वास से नेता चुनाव जीतता है, विकास अनिवार्य है, तो उसके साथ साथ विश्वास भी अनिवार्य है। जिसके पास दो गो रहेगा चीज, विकास और विश्वास, तो उसको चुनाव कोई धरती पर हराने वाला नहीं है। हम क्षेत्र बदल के लड़ने वाला चुनाव नहीं है, नेता बदलने वाला नेता नहीं है। हम नेता वही रहेगा, क्षेत्र वही रहेगा, जनता वही रहेगा, सुरेंद्र भी वही रहेगा। यही है चुनाव जीतने का राज।
अभी कोरोना महामारी के दौरान जब लॉकडाउन पूरे कंट्री में लगाया गया तो बिहार की एक बड़ी तादाद जो दूसरे स्टेट्स में काम करती थी उसको घर आने की जब ये हुई तो एक एक टर्म क्वाइन किया गया, प्रवासी मजदूर। आ, क्या कहेंगे उसमें Nitish Kumar का जो रोल था, बस नहीं दी गई, बहुत क्रिटिसाइज़ किए गए Nitish Kumar, क्या कहेंगे आप उसके बारे में?
Nitish Kumar के तो ज़्यादा हम नहीं कहेंगे। अगर Nitish Kumar जी मेरा बात को सुने तो ये ज़रूर अपने दिल में रख लें और इस पर संज्ञान लें अपने दिमाग के अंदर में कि जो कमाने गया था वो सब Nitish Kumar के परिवार के लोग थे। बिहार के मुखिया है Nitish Kumar, तो एक तरह से वो गार्जियन है। गार्जियन की जिम्मेवारी होता है कि छोटा बेटा से लेके बड़ा बेटा तक एक ही तरह हम कैसे दोनों को दोनों आँख से बराबरी देखें और दोनों के बराबरी सम्मान और इज्जत और प्रतिष्ठा दें। Nitish Kumar को गाली दिया था नरेंद्र मोदी जी, और Nitish Kumar उस गाली का बदला लिए जो बाहर में बेटा भाई भतीजा बच्चा कमाने गया था उससे। प्रवासी मजदूर को उपाधि Nitish Kumar दिए, न कि लालू यादव या तेजस्वी दिया या सुरेंद्र यादव दिया है। हम लोग नहीं दिए, चूँकि वह बच्चा मेरा था। Nitish Kumar अच्छे इंसान हैं, बुरा नहीं है, अच्छा इंसान है।
उनको बताने वाला कोई नहीं होगा, या कोई गलत सलाह देने वाला होगा, या गलत उपाधि देने वाला उस समय मिल गया होगा कोई, समझना। भारी बुरचौंधर कोई साथे बैठल होगा या भारी विद्वान होगा, दोनों में एक ही होगा। विद्वान भी बुर्बक कभी कभी बन जाता है, और भारी बुरचौंधर तो है वो कभी कभी वो भी विद्वान हो जाता है। कभी कभी अभी गांव में हम घूम के आ रहे हैं, गांव में तो हमको बताया गांव में किसे ऐसे देखी तो कितना ख़राब है सुरेंद्र बाबू, बताओ। तो उसको अभी हम संज्ञान ले लिए और हमने कहा कि जाओ अभी जो वेतन मिलेगा सब पैसा तुम लोग को दे देंगे। अभी हम एक गांव से आ रहे हैं, बोला इस बार सब तुम लोग के दे देंगे और तुम लोग आपस में एक काम बड़ा कर लेना उससे। तो वो काम बोला कि हम लोग कर लेंगे, साफ सफाई वाली बात थी, तो उसने कहा कि हम इसको कर लेंगे, सच्चे उसको पूरा वेतनवा दे देंगे। सच बात है। सूद को इसलिए हम मानते हैं कि आज सूद के अखबार में बोला है सूद कि जो भी आईएएस के कंप्लीट करने वाला वो आईएएस आईपीएस के है, उसको जो है से मैं पैसा से, सोना सूद के, सोनू सूद के बाद पैसा से मदद करूंगा।
आप सोनू सूद की बात कर रहे हैं।
ये सच बात है कि जो गरीब का बच्चा है, चाहे वो किसी बिरादरी हो, हर बिरादरी में गरीबी है, तो सोनू सूद को मैं सैल्यूट करता हूँ। ये सोनू सूद, तुमको हम जरूर मिलेंगे यार, तुमको हम सैल्यूट करते हैं। बौद्ध के लाके प्रतिमा एगो देंगे, तुम मेरा एक्सेप्ट कर लेना इस न्यूज़ के माध्यम से। तुम जहाँ भी रहोगे हम मिलेंगे तुमसे ज़रूर, बौद्ध के एक प्रतिमा तुमको भेंट करेंगे, तुम हमसे मिलना। तुम बिहार और यूपी के बहुत मदद किए हो, और जब ये बोले हो कि आईपीएस और आईएएस जो गरीब के बच्चा उसको भी हम मदद करेंगे, तुमसे बढ़िया इंसान कोई नहीं हो सकता है। अगर हमको बस चले, मेरा बस चले, तो हम तो ये कहेंगे कि देश के सबसे ऊंचा पद पर तुमको भी होना चाहिए।
एक आखिरी सवाल सुरेंद्र जी, आपने एटीज़ के दशक से, 80 के दशक से अपने पॉलिटिकल करियर की शुरुआत की है, तब से लेके आज तक आप राष्ट्रीय जनता दल में हैं। इस बीच में बहुत सारे लोग नेता बने और सामाजिक न्याय के इस पे नेता बने, लेकिन आ, वो पार्टी बदलते रहे हमेशा सरकार में बने रहने के लिए। सुरेंद्र यादव ने ऐसा क्यों नहीं किया?
देखिए, जब ये तय हो गया कि बाप के नाम फलाना रहेगा और पैदा हुए तो बाप के नाम वही है, तो फिर बाप और माई नहीं बदला जाएगा। लालू यादव के इस जन्म में बदलने वाले नहीं हैं और इस जन्म में हम क्षेत्र भी बदलने वाले नहीं हैं। इस क्षेत्र में सब मेरा माई बाप भाई भतीजा रहता है और उसी के बीच में हम रहना पसंद करते हैं।
ये जो चुनाव लड़ा जा रहा है इसमें लालू यादव नहीं है, जेल में हैं, उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, कितनी कमी महसूस कर रहे हैं?
तो ये तो जनता जान रहा है, सब कोई, सब जनता मन जान रहा है भैया कि लालू यादव की बड़ी तबीयत खराब है और सेवा करेगा तो सुरेंद्र यादव करेगा, और मेरा जो संवाद है सुरेंद्र यादव वहाँ पहुँचावेगा।
तो ये सच बात है कि लालू यादव के तबीयत खराब है तो उसका जो मालिक है यहाँ जनता, ये लालू यादव को इस बार इतना आशीर्वाद देवे जा रहा है कि लालू यादव स्वतः ठीक हो जाएगा, पक्का मान लीजिए।
तो आप आरजेडी के इतने पक्के सिपाही हैं, तो 2019 में क्या हो गया आपका, आपके चुनाव में जो तेजस्वी के बड़े भाई से आपकी नहीं बनी, क्या हुआ क्या?
देखिए, तेज प्रताप के बारे में आप बात कर रहे हैं तो अच्छा परिवार वो नहीं रहता है जो अपने परिवार को शिकायत करे। जब उस घर में हमारा बचपन बीता है तो तेज प्रताप या तेजस्वी सब मेरा छोटा छोटा भाई भतीजा है, और भाई भतीजा में और आपस में घर में मिलट बैठ मिल के सलटा जाता है। जब खाना कम रहे तो एक एक मुट्ठी बांट के खाया जाता है ताकि सबके पानी पी के पेट भर जाए, तो उसमें कमेंट नहीं होता है।
चलिए आखिरी सवाल, Nitish Kumar को आप क्यों चैलेंज करते हैं कि आपके अगेंस्ट चुनाव लड़के दिखाएं?
नहीं, Nitish Kumar के चैलेंज और चुनौती नहीं देते हैं। Nitish Kumar के हम कहते हैं कि आप गांव में जाइए। बहुत दिन से Nitish Kumar गांव में जाना छोड़ दिया है। रहने वाला गांव के है, गांव के हैं, हर गांव के बारे में वो जानते हैं, पर कुछ लोग चाटुकार से Nitish Kumar घेरा गए हैं, कुछ बिचौलियों से भी घेरा गए हैं। किसान का बेटा एक वैद्य का पुत्र है, उनका पिताजी पैसा रहे ना रहे हर कोई के दवाई देते थे, अच्छे इंसान थे। मैं उनका गांव में गया हूँ, उनके घर पर भी मैं गया हूँ, खाना भी खाया हूँ। Nitish Kumar कोई बुरा इंसान नहीं है, अच्छा इंसान है, पर गांव जाना वो छोड़ दिए हैं। और जो गांव जाना छोड़ दिए हैं तो गांव के जो बदहाली है, जो हालत ख़राब है, उनको नज़र नहीं आ रहा है, वहाँ तक कोई बात पहुँचा नहीं रहा है। जनता दरबार लगाते थे तो गांव के आदमी पहुँच के अपनी बातों को रखते थे। क्यों आप जनता दरबार बंद कर दिए हैं? क्यों बंद कर दिए? किसने आपको कहा कि जनता दरबार बंद कर दीजिए? जनता दरबार से तो आपको गांव के सच्चाई पता चल जाता था। क्यों आप ऐसा डिसीजन ले लिए कि जनता दरबार बंद कर दिए? जनता ही एक ऐसा है कि आपको हाथ पर टांगे हुए रहता था, जिस ओर जाते थे सब कहता था कि Nitish Kumar जा रहे हैं, लालू जी के छोटा भाई जा रहे हैं। अब आप जनता दरबार बंद कर दिए, गांव में जाना बंद कर दिए हैं। आप गांव के भ्रमण करते हैं, पूरा बिहार के भ्रमण करते हैं, पर गांव तक आप थोड़ी पहुंचते हैं। अफसर आपको घेर के रखता है। गांव में पहले ही सिविल ड्रेस में अफसर आपका बैठ जाता है। कभी आप माननीय मुख्यमंत्री जी सोचे हैं कि आपका बीडीओ सीओ सब भेज देता है लोगों को और थ्रेटनिंग देता है, गांव के लोग के आपके तक नहीं पहुंचने देता है? आपको कोई जानकारी दिया है? आप गांव में जाते हैं जानकारी लेने के लिए, पर जनता आपके पास पहुंचता है? क्यों नहीं पहुंचता है? वही जनता पहुंचता है जिसको प्रशासन के लोग मैनेज कर लेते हैं, बस थोड़ा थोड़ा आपके यहाँ भेजता है, आप उसकी बात को सुनते हैं। जो मूल आदमी है, जो आपका शिकायत बोलने वाला है, जो आपको सच्चाई से अवगत कराने वाला है, उसको थोड़ी आपके यहाँ भेजता है। नतीजा है कि आप दिन पर दिन जनता से कटते जा रहे हैं, कटते जा रहे हैं, और इस बार आप पूरा कट जाइएगा जनता से।
जनता के शायर अदम गोंडवी का आज जन्मदिन है। 22 अक्टूबर 1947 को उत्तर प्रदेश के गोंडा ज़िले के परसपुर के आटा गाँव में उनका जन्म हुआ। माँ बाप ने नाम रखा रामनाथ सिंह, लेकिन उन्होंने अपने लिए नाम चुना अदम गोंडवी। वो हर गरीब मेहनतकश का दुख दर्द महसूस करते थे और इसी को अपने गज़लों में डाला भी करते थे। वे ऐसे नायाब शायर थे जिन्होंने धरती की सतह पर खड़े होकर समय से मुठभेड़ की। NewsClick ने उनकी याद में 2018 में यह वीडियो फीचर तैयार किया था, जिसे आज भी देखा सुना जाना चाहिए। आइए देखते हैं इस फीचर को।
जो उलझकर रह गई है फाइलों के जाल में, गांव तक वो रोशनी आएगी कितने साल में? सच ही पूछा था जनता के शायर अदम गोंडवी ने अपने समय के हुक्मरान से। लेकिन इस सवाल का जवाब आज तक नहीं मिला, ना उन्हें ना हमें। दावे बहुत हैं, हर गांव तक बिजली पहुंचाने से लेकर उज्ज्वला गैस योजना तक, मगर सच कुछ और ही है। तुम्हारी फाइलों में गांव का मौसम गुलाबी है, मगर ये आंकड़े झूठे हैं, ये दावा किताबी है। दावे के साथ धरती की सतह पर खड़े होकर समय से मुठभेड़ करने वाले शायर का नाम है अदम गोंडवी, जो पूछता था सौ में सत्तर आदमी फिलहाल जब नाशाद है, दिल पे रखकर हाथ कहिए देश क्या आजाद है। जो जानता था कोठियों से मुल्क के मयार को मत आंकिए, असली हिंदुस्तान तो फुटपाथ पे आबाद है। जो कहता था आइए महसूस करिए जिंदगी के ताप को, मैं चमारों की गली तक ले चलूंगा आपको। उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले के परसपुर में आटा गांव में पैदा हुए अदम, माँ बाप ने नाम रखा था रामनाथ सिंह, लेकिन उन्होंने अपने लिए नाम चुना अदम गोंडवी। तभी तो वो हर गरीब मेहनतकश का दुख दर्द महसूस करते थे और इसी को उन्होंने अपनी गजलों में ढाला। भूख के एहसास को शेरो सुखन तक ले चलो या अदब को मुफलिसों की अंजुमन तक ले चलो। गजल को ले चलो अब गांव के दिलकश नज़ारों में, मुसलसल फन का दम घुटता है इन अदबी इदारों में। न महलों की बुलंदी से, न लफ्ज़ों के नगीने से, तमद्दुन में निखार आता है घीसों के पसीने से।
वाकई उनकी गज़लें आज भी मेहनतकश के पसीने से महक रही हैं। उनके सवाल आज भी सत्ता सियासत को परेशान कर रहे हैं। वो बिना हिचके, बिना डरे ये कहने का साहस रखते थे कि जितने हराम खोर थे कुर्बो जवार में, प्रधान बन के आ गए अगली कतार में। वे नेताओं के रामराज की हकीकत भी जानते थे। कहते थे, काजू भुने प्लेट में, विस्की गिलास में, उतरा है रामराज विधायक निवास में। वो बेधड़क उंगली उठाकर साफ साफ कहते थे, जो डलहौजी न कर पाया वो ये काम कर देंगे, कमीशन दो तो हिंदुस्तान को नीलाम कर देंगे। ये वंदे मातरम का गीत गाते हैं सुबह उठकर, मगर बाजार में चीजों का दुगना दाम कर देंगे। उनके सवालों पर कल भी हुक्मरान चुप थे और आज भी चुप हैं, बस नाम बदले हैं, चेहरे वही हैं, बल्कि पहले से भी ज्यादा बदतर, पहले से भी ज्यादा खूंखार। उन्हीं के लफ्जों में उधर जमहूरियत का ढोल पीटे जा रहे हैं वो, इधर पर्दे के पीछे बर्बरियत है, नवाबी है, भुखमरी की जद में है या दार के साये में है, अहले हिंदुस्तान अब तलवार के साये में है। अदम ने जो कल जाना था, जो कल सोचा था, आज वही दोहराया जा रहा है। आज इतिहास को बदलने की कोशिश हो रही है, शहरों, सड़कों, स्मारकों के नाम बदले जा रहे हैं। ऐसे ही लोगों से अदम पूछते थे, गर चंद तवारीखी तहरीर बदल दोगे, क्या इससे किसी कौम की तकदीर बदल दोगे? जायज से वो हिंदी की दरिया जो बह के आई, मोड़ोगे उसकी धारा या नीर बदल दोगे? जो अक्स उभरता है रसखान की नज़मों में, क्या कृष्ण की वो मोहक तस्वीर बदल दोगे? तारीख बताती है तुम भी तो लुटेरे हो, क्या द्रविड़ से छीनी जागीर बदल दोगे? अदम की तरह पुरजोर आवाज में आज हुक्मरान से ये कहने, ये बताने की ज़रूरत है कि हिंदू या मुस्लिम के एहसासात को मत छेड़िए, अपनी कुर्सी के लिए जज्बात को मत छेड़िए। हम में कोई हूण, कोई शक, कोई मंगोल है, दफन है जो बात, अब उस बात को मत छेड़िए। गर गलतियां बाबर की थीं, जुम्मन का घर फिर क्यों जले, ऐसे नाजुक वक्त में हालात को मत छेड़िए। हैं कहाँ हिटलर, हलाकू जार या चंगेज खां, मिट गए सब कौम की औकात को मत छेड़िए। और छेड़िए एक जंग मिलजुल कर गरीबी के खिलाफ, छेड़िए एक जंग मिलजुल कर गरीबी के खिलाफ, दोस्त मेरे मजहबी नगमात को मत छेड़िए, दोस्त मेरे मजहबी नगमात को मत छेड़िए।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज 22 अक्टूबर सुबह गुरुवार 8 बजे जारी आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटों में कोरोना के पचपन हजार आठ सौ उनतालीस नए मामले दर्ज किए गए। हालाँकि इसी बीच कोरोना से पीड़ित उन्यासी हजार चार सौ पंद्रह मरीजों को ठीक भी किया जा चुका है और कुल सक्रिय मामलों में चौबीस हजार दो सौ अठहत्तर मामले कम हुए हैं। लेकिन कोरोना से रोजाना हो रही मौतों पर अभी तक काबू नहीं पाया जा सका है। पिछले 24 घंटों में कोरोना से 702 मरीजों की जान गई है।
देश भर में अब कोरोना के कुल मामलों की संख्या सतहत्तर लाख छह हज़ार नौ सौ छियालीस हो गई है, जिनमें से अब तक एक लाख सोलह हज़ार छह सौ सोलह मरीजों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार रिकवरी रेट में आज दशमलव तीन आठ फ़ीसदी की बढ़ोतरी के साथ रिकवरी रेट नवासी दशमलव एक नौ फ़ीसदी हो गया है। यानी कुल मरीजों में से अब तक अड़सठ लाख चौहत्तर हज़ार पाँच सौ अठारह मरीजों को ठीक किया जा चुका है। इसी के साथ देश में अब कुल सक्रिय मामलों की संख्या घटकर सात लाख पंद्रह हज़ार आठ सौ बारह हो गई है। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अब तक कुल नौ करोड़ छियासी लाख सत्तर हज़ार तीन सौ तिरसठ सैंपल की जांच की गई है, जिनमें से चौदह लाख उनहत्तर हज़ार नौ सौ चौरासी सैंपल की जांच बीते चौबीस घंटों में ही हुई है। न्यूज़ क्लिक के डेली राउंडअप में बस इतना ही। इन सभी खबरों को और विस्तार में जानने के लिए आप जा सकते हैं न्यूज़ क्लिक की वेबसाइट पर। हमें फॉलो कीजिए ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर, सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब पर और साथ ही साथ देखिए हमारी हिंदी वेबसाइट Hindi dot NewsClick dot in. देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। धन्यवाद।